पुश्पा नाम सुनके फ्लावर समझे क्या फ्लावर में ही फायर है में साउथ इंडियन सूपर स्टार अलू अर्जुन एक ऐसा सूपर स्टार जिसने अब तक सिर्फ सूथ के फिल्मे ही की है बॉल्यूट की एक भी फिल्म नहीं की लेकिन इसके बावजूद हिंदी भाशी बेल्ट में उसके फैंस की कमी नहीं है वो पूरे देश में पसंद किये जाते हैं उनकी फिल्मों को बिजनस रिकार्ड तोड़ देता है आईए आज के इस वीडियो में हम जानते हैं साउथ फिल्म इंडास्ट्रिय के सूपर स्टार अलू अरजुन की सकसस के सीक्रिट्स आज के इस वीडियो को आखर तक देखना अपने अक्टिंग से तो दर्शकों के दिलों पर आज करते ही हैं अलू अरजुन अपने स्टाइल से आज की यूद को भी रिप्रेजेंट करते हैं उनके स्टाइलिश लुक के फॉलोवर्स की भी कमी नहीं है तकरीबन हर एज गुरुप के दर्शकों के फैन अलू अरजुन देक्षन भारत के फिल्मी दुनिया के सुपरस्टार है साउथ इंडिया में बनी हर एक फिल्म को हिंदी के साथ सा दूसरी भाशाओं में भी डब करके दर्शकों तक पहुँचाय जाता है ये वज़ाए कि तकरीबन पूरे देश में उनकी फैन फॉलोविंग बनी है फिल्मी बैग्राउंड से बिलॉंग करने वाले अलू अरजुन चैनने में पैदा हुए उनके परिवार में पतनी के अलावा दो बच्चे जिनमें एक बेटा और एक बेटी, माता पिता और दो भाई है अलू दिली तोर पर अपने पिता के काफी करीब रहे हैं क्योंकि उनके पिता ने इन्हें हमेशा सपोर्ट किया और इनका होंसला बढ़ाया इनके पिता ने कभी भी अपने मन की कोई बात इन पर थूपी नहीं है ये वज़ाए कि आज भी वो अपने पिता से डिसकस करके ही अपने प्रफेशनल और परसनल डिसिजन लेते हैं अरजुन की पूरी फैमिली ही फिल्मी दुनिया से बिलॉंग करती है इनके ग्रेंट फादर तेलगू फिल्म इंडास्टिरी से जुड़े रहे और इन्होंने तकरीमन हजारों फिल्मों में काम किया बत और एक्टर इन्होंने काफी अच्छा काम किया है इनके दो भाईों में एक बिजनसमैन और दूसरे एकटर है जबके इनके पिता अलू अर्विंद एक फिल्म प्रिडूसर है, मदर हाउस वाइफ है इनकी फैमिली से बारा मेंवर्स फिल्मी दुनिया में काम करते हैं चन्नेई के सन पैट्रिक स्कूल से पढ़े अलू अर्जुन की कॉलेज लाइफ हिदराबाद के MSR कॉलेज से हुई जहां इन्होंने BBA की पढ़ाई की, इसके साथ इन्होंने एनिमेशन भी सीखा साल 2012 में अलू अर्जुन एक बिजनस्मेन की बेटी के साथ विवाह के बंदन में बंद गए वो और उनकी वाइफ सनेहा रेड़ी, ये दोनों एक कॉमन फ्रेंड की वेडिंग में मिले थे जहां से दोनों के बीच इलू इलू शुरू हो गया, जो आगे चलकर शादी में बदल गया हालाकि इनके ससुराल वाले पहले अपनी बेटी की शादी एक एक अक्टर से नहीं करना चाहते थे लेकिन जब वो अलू अर्जुन से मिले तो उनका सभाव और वहवार देखकर काफी प्रभावित हुए उनको पता चला अलू अर्जुन एक्टर हुते वे भी सिंपल और सोबर है इसलिए उन्होंने अपनी बेटी की शादी अलू अर्जुन से कर दी इन्होंने अपनी वाइफ स्नेहा का नाम टेटू के तौर पर अपने हाथ पर बनवा रखा है अलू अर्जुन का निकनेम बनी है इनके दोस्ते ने बनी के नाम से जानते है साल 2005 में इनके एक फिल्म बनी दा हीरो भी आई थी जिसमें उन्होंने लीड करक्टर प्ले किया था आपको जानका रजीब लगेगा लेकिन अलू अर्जुन कभी भी एक्टर नहीं बनना चाहते थे बलकि वो सबसे पहले मार्शलार ट्रेनर बनना चाहते थे फिर वो एक ऐनिमेटर बनना चाहते थे फिर उन्हें लगा उन्हें तो एक पियानू टीचर बनना चाहिए, इस तरहें उनके इंट्रेस्ट चेंज होते रहे और आखिरकार फिल्मी बैग्राउंड का प्रभाव उन पर फड़ा और इनका इंट्रेस्ट एक्टिंग में बढ़ता चला गया और वो एक्टर बन गए, साल 2020 में वो गूगल पर जो टॉलिवूड के सबसे ज़़ा सर्च किये जाने वाल एक्टर रहे हैं। इसके लावा 2016 में भी वो सबसे ज़़ा सर्च किये जाने वाले साउथ-िंडियन एक्टर रहे हैं। ये बहुती डाउन-to-earth एक्टर हैं, जो अपने फैंस की परसनल ल इसके लावा इन्होंने फिल्म का ट्रेलर भी पोस्टपून कर दिया बिग स्क्रीन पर उनकी पहली अपीरियंस तीन साल की उम्र में फिल्म विजेता में चिरिन जीवी के साथ हुई इसके बाद 18 साल की उम्र में इन्होंने एक फिल्म में एक डांसर का कैरेक्टर प्ली किया और इस फिल्म का नाम था डैडी अलु अर्जुन की हर फिल्म में आप एक निया डांस स्टाइल देखेंगे वो खुद बच्पल से डांसिंग के दिवाने रहे हैं और उन्होंने धीरे-धीरे खुद से डांस करना सीखा है इस फिल्ड में वो अपने आइडियल के तौर पर एक्टर चिरिन जीवी और माइकल जेक्शन को मानते हैं उनका मानना है बॉलिवुड में सबसे बेतरीन डांसर गोविंदा है एक इंटर्वियू के दोरान रैपिड फायर क्वेस्चनिंग में अलू अर्जुन से अपने आपको तीन शब्दों में डिफाइन करने के लिए कहा गया जानते हो तीन शब्द क्या है? स्माइलिंग, स्टाइलिश है और हैपी आपको क्या लगता है? क्या ये तीन शब्द अलू अर्जुन की पिस्नालिटी को डिफाइन करते हैं? अपना जवाब कमेंट बॉक में लिखना साल 2002 में अलू अर्जुन पढ़ाई के लिए कैनेडा जाने वाले थे लेकिन फिर उसी समय उनके पास उनके पहली लीड डेब्यू फिल्म गंगुत्री का ओफर आया और उन्होंने कैनेडा जाना कैंसिल कर दिया 2003 में अलू अर्जुन की डेब्यू फिल्म गंगुत्री आई थी जिसमें उन्होंने एक विलेज बॉय का कैरेक्टर प्ले किया ये रोल उनके लिए काफी चैलेंजिंग रहा क्योंकि वो एक मॉडन सिटी में रहने वाले लड़के थे उनका कैरेक्टर काफी डिफरेंट था इस फिल्म के डेरेक्टर की भी ये सौवी फिल्म थी इसलिए फिल्म उनके करियर की एक इंपॉर्टन फिल्म बनी इस फिल्म को ओडियन्स ने बहुत प्यार दिया साल 2004 में उनके करियर की सबसे बहतरें फिल्म आर्या रिलीज हुई इस फिल्म ने उन्हें रातो रात स्टार बना दिया केवल चार करूड की लागत से बनी इस फिल्म ने 30 करूड से जादा का बिजनस किया ये फिल्म टीवी पर दिखाई जा रही थी लेकिन इसके बावजूद ये थियेटर में चल रही थी इस फिल्म की स्क्रीनिंग कुल 400 दिनों तक चलती रही लेकिन फिल्म के मेकर्स की पहली पसंद प्रभास या रवी तेजा थे लेकिन उन्होंने इस फिल्म को करने जमना गर दिया इसके बाद अलू अर्जुन ने इस फिल्म को करना सुईकार किया क्योंकि उन्हें फिल्म की स्टोरी बड़ी पसंद आई इसके बाद आर्या की सीक्विल भी बने जो काफी सक्सेस्फुल रहे अलू अर्जुन को अपना पहला Film Fair Award फिल्म परगू में Best Actor के तौर पर मिला ये फिल्म 2008 में आई थी इस फिल्म के कैरेक्टर को प्ली करनी के लिए उन्हें अपना वेट लूज करना पड़ा साथी बाल भी छोटे रखने पड़े इसमें उन्होंने एक मिडल क्लास लड़के का किरदार प्ली किया था अलाकि इस फिल्म के लिए एक क्रिटिक्स के मिले जुले रिव्यू मिले लेकिन फिर भी कमर्शल तोर पर ये फिल्म हिट रही अल्लू अर्जुन के एक फिल्म आई थी वेदम जिसमें उन्होंने अनुष्किया शेट्टी और मनोज वाजपई के साथ स्क्रीन शेयर की आपको हैरानी होगी इस फिल्म के लिए इन्होंने कोई फीस नहीं ली थी इन्होंने एक शॉर्ट फिल्म प्रिडूस की थी जिसकी स्टोरी के अकॉर्डिंग ये दिखाया गया सिटिजन अपने छोटे-छोटे एक्शन से एक बड़ा चींज ला सकते हैं इस फिल्म के लिए सभी एक्टर ने बिना फीस लिए काम किया इसे शॉर्ट फिल्म का नाम था I Am That Change इन्होंने अभी तक कोई भी बॉलिवुड फिल्म साइन नी किया इसके पीछे इनका कहना है कि ये बॉलिवुड फिल्म करना चाहते हैं इसके बाद वो हिंदी भी सीख लेंगे लेकिन इन्हें उनके लेवल की अब तक कोई फिल्म आफर ही नी हुई ये बात यहां इंपॉर्टन्ट है कि अलुवर्जन की हर फिल्म हिंदी में डब होती है हिंदी दर्शकों में उनकी अच्छी खासी फैन फॉलोविंग है अपना टाइम आएगा ये गाना शायद आपको भी पसंद हो लेकिन ये गाना अलुवर्जन का फेवरेट गान है वहीं फिल्म गली बॉई का ये गाना अलुवर्जन को बड़ा पसंद है रणबीर सिंग स्टारर इस फिल्म ने अलू वर्जन का भी दिल जीत लिया वो जोया अखतर को बॉलूड की बेहतरीन डिरेक्टर मानते हैं और उनके साथ काम करना पसंद करना चाहेंगे अलवेंटर दपोर मलू साल 2020 में आई उनकी एक ऐसी फिल्म है जिसमें बाहुलली के बाद तेलगो फिल्म डेस्ट्री में रिकार्ड कायम किया बिना हिंदी वर्जन के इसने 270 करोड का बिजिनस किया एक एक्टर के लिए उसकी फिटनेस जादा इंपॉर्णन रखती है और कैरेक्टर के अकॉर्डिंग अपनी बाड़ी को चेंज करना उनके काम का अहम हिस्सा होता है अलुवर्चुन 45-60 मिनट रोज ट्रेड्मिल पर दोड़ना पसंद करते हैं जब उनसे उनके फिटनेस मंतर के बारे में पूछा गया तो उन्होंने बताया एक भेतरिन शरीर से भेतर स्वस्त शरीर होता है वो फिल्म में अपने कैरेक्टर के अकॉर्डिंग वर्काउट भी करते हैं बनी काफी हद तक कलर कॉंशिस है उनका फेवरेट कलर ब्लैक है और उसके बाद वाइट या फिर ग्रे कलर है यूथ स्टाइल आइकॉन के तोर पर जाने जाने वाले बनी हमीशा परफेक्ट लुक में सामने आते हैं इन्हें एकसेसिरीज बड़ी पसंद हैं हमीशा गॉगल्स लगाना पसंद करते हैं एक्टिंग के अलावा इनका एक सोर्स ओफ इंकम इनका नाइट कलब भी है इसके लावे एक लग्जरी कार लीज कंपनी में इन्होंने इन्वेस्टमेंट भी किया है जो हाई प्रोफाइल क्लाइंट को कार प्रोवाइड करवाती है क्या आप भी ट्रिपल सिक्स को डैविल का नमबर बांते हैं लेकिन अलू अर्जुन इस नमबर को काफी पसंद करते हैं उनका फोन नमबर हो या कार का नमबर आप हर जगां 666 जरूर देखेंगे अपने खाली टाइम में वो या तो आफिस में रहते हैं